Hey, welcome back once again and this is doctor Sunil. आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम के बारे में, जिसके अंदर पेशेंट हमारे पास कंप्लेन ये लेकर आता है कि उसके दांत के नीचे या फिर मसूड़े के ऊपर एक छाला हो जाता है। ये छाला धीरे धीरे साइज़ में बढ़ने लगता है और थोड़ा पेन करने लगता है। एक टाइम ऐसा आता है कि ये छाला फट जाता है, इसका सारा पस निकल जाता है और पेन बंद हो जाता है। ये चीज़ यहीं पर नहीं रुकती, धीरे धीरे ये जो छाला होता है ये बार बार होने लगता है, लाइक हर पंद्रह दिन में, हर महीने में ये एक बार तो होता ही है। तो ये एग्जैक्टली क्या होता है, और हाँ ये छाला उसी जगह पर होता है, तो एग्जैक्टली क्या है, ये क्यों होता है और इसका क्या ट्रीटमेंट होता है, आज इस वीडियो में हम जानेंगे। देखिए, सबसे पहले हमें ये जानने की ज़रूरत है, हमारे दांत के अंदर जो पल्प होता है ये एक वाइटल स्ट्रक्चर होती है, यानी कि पल्प के अंदर हमारी ब्लड सप्लाई और नर्व सप्लाई होती है। अब क्या होता है, किसी भी टाइप का अगर इन्फेक्शन दांत में हो जाता है तो उसकी वजह से पल्प डेड होने लगता है। तो स्टार्टिंग में जब इन्फेक्शन होता है तब पेन होने लगता है, बट कई बार पेशेंट क्या करता है, डेंटिस्ट के पास जाता है या फिर केमिस्ट के पास जाता है और बोलता है कि आप तो सिर्फ अभी हमें दवाई दे दो। दवाई खाने की वजह से दर्द तो दब जाता है, लेकिन जो इन्फेक्शन है वो अभी भी वहीं रहता है, जिसकी वजह से ये इन्फेक्शन पेरियापिकल रीजन में चला जाता है और वहाँ पर इन्फेक्शन कॉज करने लगता है, जिसकी वजह से ये जो इन्फेक्शन है ये पेरियापिकल रीजन में यानी कि दांत की जड़ तक पहुंच जाता है और वहाँ पर पस अक्यूमुलेट करना स्टार्ट करता है, जिसे पेरियापिकल एब्सेस बोला जाता है। यहाँ पर जैसे ही पस अक्यूमुलेट होता है तो वो एक प्रेशर डालता है अपने जड़ के चारों तरफ के एरिया पे, पेरियापिकल रीजन में प्रेशर डालता है। अब प्रेशर की वजह से कई पेशेंट्स में पेन होने लगता है, तो वो इसी कंडीशन में हमारे पास आ जाते हैं या फिर वो दोबारा से किसी केमिस्ट के पास भागते हैं और दवाई लेते हैं। अगर इस कंडीशन में रूट कैनाल कर दी जाए तो प्रॉब्लम यहीं पे ही सॉल्व हो जाती है, क्योंकि रूट कैनाल में हम प्रेशर रिलीज़ कर देते हैं, जो पल्प है उसको ओपन कर देते हैं, इन्फेक्शन को निकाल देते हैं। लेकिन अगर इस कंडीशन में भी पेशेंट ये कहता है नहीं मुझे तो है ना अभी दवाई खानी है, अभी मुझे इलाज नहीं करवाना, तो क्या होता है, ये जो पस होता है ये प्रेशर डालता डालता जो बोन होती है उसके ज़रिए बाहर की तरफ निकलने लगता है, यानी वो एक अपना रास्ता बना लेता है बाहर निकलने का, जिसकी वजह से वहाँ पर आपको एक sinus tract यानी कि एक पिंपल देखने को मिलता है, जो कुछ टाइम बाद फटता है, यानी कि वो पस बाहर निकल जाता है और फिर वो पेन बंद हो जाता है, क्योंकि अंदर का प्रेशर रिलीज़ हो जाता है।
अब क्या होता है, ये चीज़ ठीक तो हुई नहीं है, तो ये बार बार पस अक्यूमुलेट होता है और बार बार ये sinus tract के ज़रिए निकल के और पस डिस्चार्ज होता रहता है। इस केस में अगर पेशेंट रूट कैनाल करा लेता है तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, लेकिन अगर फिर भी ये रूट कैनाल नहीं करवाते हैं तो क्या होता है, ये प्रॉब्लम रीअकर होने लगती है, बार बार होती है। उसकी वजह से क्या होता है कि ये इन्फेक्शन कभी कई बार फैलता फैलता स्पेस इन्फेक्शन भी कर देता है, यानी कि सेलुलाइटिस कर देता है, स्वेलिंग आ जाती है फेस के ऊपर, तो कई बार ऐसी प्रॉब्लम भी इससे हो जाती है। तो इसका जो बेस्ट ट्रीटमेंट होता है वो रूट कैनाल होता है। इन केस अगर दांत मोबिलिटी पे आ जाता है, कई बार इतना प्रेशर एब्सिस की वजह से हो जाता है कि दांत हिलने लग जाता है और वो ग्रेड टू मोबिलिटी पे आ जाता है, यानी कि आप उसको हाथ से पकड़ के हिला सकते हो। इस कंडीशन में जब टूथ मोबिलिटी पे आ जाता है तो हम एक चांस लेकर उस टूथ को सेव करने की कोशिश करते हैं। हम ये ट्राई करते हैं कि एक बार पस अगर निकल जाएगा तो टूथ की मोबिलिटी रुक जाएगी, लेकिन इसके चांसेस फिफ्टी फिफ्टी होते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि ये मोबिलिटी रुक ही जाए। यहाँ एक रेडियोग्राफ मैं आपको शो कर रहा हूँ पेशेंट का, यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी बड़ी लार्ज सिस्ट बनी हुई है। इस कंडीशन में भी पेशेंट का जो टूथ था वो मोबिलिटी पर था, लेकिन तीन महीने लगे इस पेशेंट को ठीक करने में और ये पेशेंट ठीक हो गया। इसकी मोबिलिटी भी रुक गई, इसका जो sinus tract था वो भी बंद हो गया, इसका पस डिस्चार्ज होना सब बंद हो गया। तो कई बार ऐसी कंडीशन में दांत बच भी जाता है। ये patient to patient and body to body vary करता है कि हीलिंग प्रॉपर्टी कैसी है और क्या एज है पेशेंट की, इन सारी चीज़ों पर भी ट्रीटमेंट डिपेंड करता है। इसके अलावा कई लोगों को बचपन में दांत पे चोट लगी होती है, यानी ट्रॉमेटाइज दांत होता है, तो उस कंडीशन में भी हमको sinus tract देखने को मिलता है, क्योंकि ट्रॉमा के केस में अंदर का जो पल्प है वो नॉन वाइटलाइज हो जाता है बचपन में, और जब वो पेशेंट धीरे धीरे बड़ा होता है वो नॉन वाइटल पल्प अंदर ही अंदर एब्सेस फॉर्मेशन कर रहा होता है, जिसकी वजह से उसको sinus tract की प्रॉब्लम होती है, यानी कि वहाँ पे भी पस डिस्चार्ज होता है। ऐसी कंडीशन में भी सेम यही इलाज होता है कि रूट कैनाल करो और ठीक कर दो। कुछ पेशेंट कहते हैं कि नहीं, हमें रूट कैनाल नहीं कराना, आप तो हमें वैसे ही कोई ट्रीटमेंट बता दो, इसके अलावा कोई और ट्रीटमेंट नहीं है, या तो फिर टूथ को एक्सट्रैक्ट कराना ही इसका एक ट्रीटमेंट होता है। तो I hope आपको ये चीज़ समझ में आ गई हो कि sinus tract क्या होता है, किस वजह से होता है और इसका क्या ट्रीटमेंट है। तो इन्हीं शब्दों के साथ आज का वीडियो यहीं ख़त्म होता है। Thanks for watching. This is doctor Sunil signing off.